हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ACeuplife पर। आज बात इंटरव्यू की। इंटरव्यू पर मेरा पहले भी एक वीडियो है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप चाहें तो देख सकते हैं। आज बात करूंगा इंटरव्यू में पूछे जाने एक कॉमन से सवाल की जो अधिकांश लोगों से पूछा जाता है। सवाल है, हम आपको क्यों चुनें? अब इसके पीछे जो इंटरव्यूअर है वो आपसे क्या जानना चाहता है? वो आपकी मानसिकता जानना चाहता है, आपका मनोभाव जानना चाहता है, आपकी सकारात्मकता, आप में कितनी पॉजिटिविटी है ये जानना चाहता है। वो जानना चाहता है कि आप अपने बारे में कितना जानते हो, आपका कॉन्फिडेंस लेवल क्या है। इसमें प्रायः लोग गलतियां करते हैं। ज़्यादातर के जवाब क्या होते हैं कि मैं इस प्रकार के काम में बहुत माहिर हूं, मैं इस तरह के माहौल में काम करने का बहुत अनुभवी हूं, बहुत एक्सपीरियंस है हमको, मैं लेट सिटिंग कर सकता हूं, मैं छुट्टी में आकर भी काम कर सकता हूं। लेकिन क्या ये उत्तर पर्याप्त हैं? क्या ये सही अप्रोच है? नहीं। सही अप्रोच ये है कि अपनी स्किल और अपने एक्सपीरियंस से कंपनी के टारगेट को अचीव करने के लिए आपके मन में क्या स्ट्रेटजी है ये वहां पर डिस्क्लोज करिए। आप सिद्ध करिए कि आपकी कंपनी के टारगेट्स को अचीव करने के लिए आप ही बेस्ट सिलेक्शन है। अपनी प्लानिंग बताएं उसको, और वो प्लानिंग टाइम बाउंड हो, और उस टाइम बाउंड शेड्यूल में पूरा करने के लिए आपने क्या क्या स्ट्रेटजी बनाई है ये आप उसको मेंशन करिए, ये आप वहाँ इंटरव्यू में बताइए। क्या क्वालिटीज़ हैं आप में, आप उनको बताइए। आप बताइए कि मैं नए काम को सीखने के लिए बड़ा उत्सुक रहता हूँ, मैं उन्हें बहुत जल्दी सीख लेता हूँ और अपने दिमाग की क्रिएटिविटी से उनको बड़े अच्छे तरीके से करने की क्वालिटी आपके अंदर है। ये क्वालिटी वहाँ पर डिस्क्लोज करनी पड़ेगी आपको, उसको कन्विंस करना पड़ेगा इंटरव्यूअर को। आप बताइए कि मैं इनोवेटिव हूँ, मैं काम को नए तरीके से कर सकता हूँ, मैं टेक्नो सेवी हूँ। आजकल ज़्यादातर टेक्नोलॉजी का ज़माना है, हर काम टेक्नोलॉजी से हो रहा है।
आप बताइए कि आप टीम वर्क में काम करने के लिए बहुत अच्छे व्यक्ति होंगे, क्योंकि आपके अंदर ईगो लेवल नहीं है। टीम वर्क में कॉन्फ्लिक्ट होता है ड्यू टू ईगो। आप बताइए कि आपका एनर्जी लेवल बहुत हाई रहता है, आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा है, आप बहुत व्यवहार कुशल हैं और अपने इस गुणों को अपनी बातों के माध्यम से, उदाहरण के माध्यम से सामने लाइए। अपने इंटरव्यूअर को बताइए कि आप विशिष्ट हैं, किन चीज़ों में आपका स्पेशलाइजेशन है। इंटरव्यू में जाने से पहले अपने जॉब डिस्क्रिप्शन को बड़े माइन्यूटली पढ़िए, अपना इंटरेस्ट, अपना उत्साह वहां पर शो करिए, उसे लगे कि आप जॉब चाहते हो। कहीं कमजोर ना पड़िए, अपनी वीकनेस को अपना स्ट्रांग पॉइंट बनाकर उसके सामने रखिए। इसकी मानसिक तैयारी आपके अंदर चाहिए और सबसे पहले चाहिए उस कंपनी की पूरी जानकारी। इंटरनेट का ज़माना है, जिस कंपनी में काम करने जा रहे हैं उसके बारे में ज़रा पूरी जानकारी पहले ले लीजिए। एक टेक्निक है स्टार, एस सिचुएशन, कोई सिचुएशन दी जाएगी आपको, टी टास्क होगा, ए आपसे एक्शन करवाया जाएगा, then comes to result. कुछ इंटरव्यूअर इस टाइप की ट्रिक को भी आजमाते हैं, इसकी प्रैक्टिस करिए। आपके जितने भी उत्तर हों शॉर्ट हों, बहुत लंबा उत्तर देने की जरूरत नहीं रहती है, स्पष्ट हो, क्लियर कट बात करिए, कॉन्फिडेंस लेवल ठीक हो आपका, कॉन्फिडेंटली बात करिए और जो भी उत्तर हो वो अपडेटेड हो, उनको कंफ्यूज करने का कहीं प्रयास ना करिए। और नए आइडियाज़ के लिए अगर कोई इंटरव्यूअर आपको देता है तो खुले मन से उसको एक्सेप्ट करिए। आप क्या चाहते हैं ये कभी इंपॉर्टेंट नहीं है, आप तो बहुत कुछ चाहते हैं। सामने जो इंटरव्यूअर ले रहा है, जो कंपनी है वो क्या चाहती है आपसे, ये इंटरव्यू में सबसे महत्वपूर्ण होता है। उसको किस क्वालिटी, किस स्किल, किन विशेष गुणों की तलाश है, क्या वो आपके अंदर है, ये जानने का प्रयास करिए। body language का बड़ा खेल होता है, अपनी body language इंप्रूव करिए और मिरर के सामने खड़े होकर प्रैक्टिस करिए। अटके नहीं, जो इंटरव्यू ले रहा है उससे आई टू आई कांटेक्ट पर बात करिए। कभी नज़रें झुकाकर, ऐसे ऐसे हाथ करके, पैर हिलाते हुए ये कभी बात ना करिए। ये केवल आपके अंदर हीन भावना और आपके कॉन्फिडेंस लेवल की कमी को दर्शाता है। एक स्माइल के साथ उससे बात करिए और मुझे लगता है कि you will conquer.
सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल ACEUP life को, दबाइए बेल आइकॉन और पाइए लेटेस्ट वीडियोस की जानकारी।